दोस्तों कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी स्टडी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्लास 12 हिंदी के पेपर में हम बिना पढ़े कैसे पास हो सकते हैं। ठीक है, देखिए मैंने आप लोगों को हिंदी की तैयारी बहुत बढ़िया से करा दी है। मैं पहले तो कम से कम 3 बार हिंदी की तैयारी आप लोगों की करा चुका हूं। ठीक है, पहले तो मैं आपको टॉपिक बाई टॉपिक कराया, फिर बच्चे बोले कि सर हमारा तैयार नहीं हुआ तो मैंने फिर से कराया। अब उसके बाद कल ही मैंने, कल या परसों मैंने महामैराथन क्लास आप लोगों को दिया। कम से कम वो डेढ़ घंटा का क्लास था और उस डेढ़ घंटा क्लास में मैंने पूरी हिंदी की तैयारी समाप्त कर दी है। लेकिन कुछ बच्चे आज भी ऐसे हैं जो कह रहे हैं सर हमारा कुछ भी तैयार नहीं है और कल है हमारा पेपर, तो सर या कोई आपके पास trick है जिस tric को लगा के हम आराम से बस पास हो सकते हैं। तो देखिए मेरे भाई, यदि आपने थोड़ा भी पढ़ रखा है या मेरे से पढ़ रखा हो या आपने ऑफलाइन पढ़ रखा हो, या यदि आप थोड़ा सा ही पढ़ रखे हैं तो आप इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं। ये वीडियो आप लोग के लिए नहीं है, ये वीडियो उन्हीं छात्र के लिए है जो छात्र बिल्कुल कुछ भी नहीं पढ़े हैं, मतलब जीरो बटे जीरो है, वो बिल्कुल कुछ नहीं पढ़े हैं, उनके लिए वीडियो है। ठीक है, जैसे क्या होता है ना, कोई छात्रों के जैसे कि कोई काम के वजह से उनकी तैयारी छूट जाती है या घर की स्थिति खराब होने के कारण उन्हें बाहर जाके काम करना पड़ता है। ठीक है, तो उनके लिए वीडियो है। ठीक है, मैं गारंटी देता हूं कि आज की वीडियो देखने के बाद आप फेल कभी नहीं हो सकते हो। ठीक है, मेरा फर्ज है कि आपको पास कराना जब आप मेरे पास आए हो तो। ठीक है, देखिए इस, इस वीडियो से आप, मैं खुल के बोल रहा हूं, इस वीडियो से आप 80 प्लस 90 प्लस बिल्कुल नहीं ला सकते हो मेरे भाई। हाँ, इस वीडियो से बस तुम पास हो सकते हो, मैं इतना गारंटी देता हूं। देखिए आप लोग का जो हिंदी है, क्लास 12 वालों का बता रहा हूं मैं, या आपका सामान्य हिंदी हो या साहित्य हिंदी हो, उससे कोई मतलब नहीं है, मैं दोनों की बात कर रहा हूं। उसमें आपको 33 नंबर लाना होता है, पासिंग मार्क्स आपका 33 नंबर होता है। जब आप 33 नंबर ला दोगे तभी आप पास कहाओगे। ठीक है, और हिंदी विषय एक ऐसा मोस्ट इंपॉर्टेंट विषय है ना कि यदि आप इसमें फेल हो गए तो भैया आपका पूरा साल बर्बाद चला जाता है, आपको फिर से, आपको फिर से पढ़ना पड़ता है। ठीक है, और जैसे मान लीजिए आप फिजिक्स में फेल हो गए, केमिस्ट्री में फेल हो गए या मैथ में फेल हो गए, तो उसका आप पेपर पुनः दे सकते हो, एक महीना बाद ही पेपर दे सकते हो आप, आपका पूरा साल फिर नहीं पढ़ना पड़ेगा। लेकिन यदि आप हिंदी में फेल हो जाएंगे तो भैया सारा पा-, पानी फिर जाएगा, आपको फिर से पढ़ना पड़ेगा। समझ रहे हैं मेरी बात? चलिए अब समझते हैं हमारे पेपर में प्रश्न किस प्रकार के आते हैं। हमारे पेपर में बहुविकल्पीय प्रश्न और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं। बहुविकल्पीय प्रश्नों को आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही बोलते हो, यानी कि एमसीक्यू टाइप्स क्वेश्चन भी आप लोग बोलते हो। तो ये आपके पेपर में 10 नंबर का आता है, बोले तो 10 अंक का आता है और ये 10 क्वेश्चन होता है। ठीक है, समझ रहे हो ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या होता है। अब मैं आपको बता दूं, कौन जानता है भैया, जो टीचर, जो लड़के बिल्कुल भी ना पढ़े हैं उनको मालूम ही नहीं होगा। तो देखिए जो ऑप्शन वाले क्वेश्चन होते हैं, देखो यहां पर मैंने लिख रखा है ऐसे, ऐसे क्वेश्चन देता है चार ऑप्शन। तो ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं भैया इन्हीं को हम बहुकल्पीय प्रश्न बोलते हैं। ये आपके पेपर में दस गो आएगा और एक गो होगा एक नंबर का, तो दस गो कितना हुआ, दस नंबर का, ठीक है। उसी प्रकार आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है नब्बे नंबर का, मतलब जो मेन हीरो है आपके पेपर का वो ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। यानी कि जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन पे अपना पकड़ बना लिया, समझिए कि वो पेपर में बवाल काट देगा। लेकिन मेन बात यह है कि सर हमने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, सर ना हमारा साहित्य परिचय तैयार है, ना सर हमारा गद्यांश तैयार है, ना सर हमारा पद्यांश तैयार है, पर हम क्या करें ये बताइए। और एक बात और बता दूं कि यदि मान लो कि आप बहुत पढ़े भी लिखे हो, बहुत ज्यादा पढ़े हो, बहुत ज्यादा तैयार किए और आप पेपर में गए और यदि आपका ना पढ़ा हुआ आ जाए, जैसे मान लो तुम तीन रचनाएं, तीन जीवन परिचय तैयार करके गए, वासुदेव शरण अग्रवाल का तैयार कर लिया तुमने, हजारी प्रसाद द्विवेदी का तैयार कर लिया तुमने, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का तैयार कर लिया, ठीक है। अब तुम पेपर देने गए, वहां पर इस तीनों में से कोई ना आए तो हो गया ना भैया किस्मत खराब। तो अब तुम क्या करोगे, वहां पर किसका जीवन परिचय कैसे लिखोगे? तो आज की इस वीडियो में हम trick बताएंगे मेरे भाई, यदि जो क्वेश्चन तुम्हें ना भी आएगा ना तो उसको आप अपने से बना के उसका नंबर आप ले सकते हो, ठीक है। चलिए सबसे हम पहले बात करेंगे बहुकल्पीय प्रश्न में trick लगाने की। देखिए बहुकल्पीय प्रश्न में कोई trick नहीं लगता है, लेकिन मैं आपको चार trick बताऊंगा, ठीक है, चार trick बताऊंगा। इस चार trick को आपको अपने पेपर में मतलब लगाना है। अब देखिए मैं फुल गारंटी तो नहीं दे सकता हूं कि चार trick से आपका दसों का दसों सही हो जाएगा, लेकिन मैं इतना गारंटी जरूर देता हूं कि चार trick से आपका दस में से भैया पांच भी तो सही होगा, नहीं चलो तीन भी तो सही होगा ना, कुछ भी तो नंबर मिल रहा है ना भैया, ठीक है। इस trick से कुछ ना कुछ आपको नंबर जरूर मिलेगा, ये नहीं होगा कि दसों के दस से गलती, नहीं भैया, ठीक है। और थोड़ा दिमाग से तुम काम करोगे ना तो दस में तुम्हारा आठ भी सही हो सकता है, समझ गए मेरी बात। चलिए अब वो trick क्या है चारों, उनको हम बारी बारी से समझेंगे, तो आपको ध्यान से धैर्य बना के लास्ट तक बने रहना है, ठीक है। अब देखिए यहां पर आपका इस प्रकार एमसीक्यू होगा, जैसे मैंने यहां पर एक एमसीक्यू लिख रखा है कि किन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, ये हमारा एमसीक्यू आ गया। मान लीजिए पेपर में चार ऑप्शन ऐसे दिए रहेंगे। अब आप तो पढ़े हो नहीं तो आप कौन सा लगाओगे भैया, सोच में पड़ जाओगे। यदि मान जाओ आप पढ़ के भी गए हो और आपके सामने ऐसा एमसीक्यू आ गया जिसको आपने कभी देखा भी नहीं है, तो भैया आप उसको कैसे करोगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में वही हम देख रहे हैं। देखिए अगर आपके ऑप्शन में, मैं बता रहा हूं यहां पर तीन, पहला बात देखिए, यदि आपके ऑप्शन में जैसे चार ऑप्शन होते हैं ना, इस चार ऑप्शन में से यदि कोई ऑप्शन इनमें से सभी का है, ठीक है, जैसे लास्ट में होता है ना इनमें से सभी ऑप्शन आ गया, तो समझो भैया उसी पर आपको टिक लगाना है। अगर ऑप्शन में ये ऐसे ऐसे टाइप का ऑप्शन आ गया कि ए व बी या बी व सी दोनों, ठीक है, जैसे यहां पर आया ना ए व बी दोनों, ठीक है, या यहां पर बी व सी दोनों, ऐसे आपके ऑप्शन में आ सकता है, तो भैया उसको ही टिक लगाना है, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा है, अभी समझ में आएगा भैया, ये trick बता रहा हूं, अभी trick अप्लाई नहीं किया हूं मैं, ठीक है। चलिए तीसरा आपको trick देखना है, सबसे बड़ा या छोटा नंबर होगा। अब इसको पहले बाद में समझेंगे, अभी मत समझो इसको, अभी कंफ्यूज हो जाओगे, पहले दोनों को क्लियर करते हैं। जैसे इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें चार ऑप्शन है, है ना। हमने आपको क्या बोला कि यदि आपके ऑप्शन में अगर कोई ऑप्शन इनमें से सभी का है तो आप उसको टिक लगाइए। इनमें से किसी ऑप्शन में इनमें से सभी दिख रहा है क्या? नहीं भैया, तो उसको आप छोड़ दोगे। अब आप दूसरे trick पाओगे, दूसरा trick हमने क्या बताया, यदि आपके ऑप्शन में ए व बी, बी या सी, सी या, या इस तरह, इस प्रकार कुछ भी दो शब्द ऐसे दिखे ना और लास्ट में दोनों ऐसे दिखे, ऐसे याद रखो, ऐसे ऑप्शन दिखे तो भैया उसी पर आपको टिक लगाना है। समझ गए? यानी कि इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डी हो जाएगा। अब आपको कि सर ऐसे करने से क्या हमारा सारा एमसीक्यू सही हो जाएगा? सारा तो सही नहीं होगा लेकिन कुछ हद तक तो सही हो सकता है, ठीक है। मैंने पहले बोल दिया भैया, जिसका किस्मत अच्छा है ना उसी का एमसीक्यू बढ़िया से होता है, लेकिन भैया हम किस्मत के भरोसे नहीं बैठ सकते, हमें अपने ऊपर भी मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए इसको मैं थोड़ा जूम आउट कर देता हूं, एक मिनट। चलिए अब देखिए यहां पर चौथा trick, ये तो रहा तीन trick. अब ये वाला थोड़ा समझ लीजिए कि सबसे छोटा या बड़ा नंबर या सबसे बड़ा या छोटा नंबर होगा। अब अगर मान लीजिए आपके पेपर में इस प्रकार का ना क्वेश्चन आके सन वाला क्वेश्चन आ गया, सन वाला समझ रहे ना, मतलब नंबर वाले ऐसे वाले, जैसे क्वेश्चन है कि रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, ठीक है। अब इसमें आप कैसे करोगे भैया, ना इसमें तो ये वाला मिलेगा इनमें से सभी, ना ये वाला मिलेगा, तो भैया ये वाला तो trick का इस्तेमाल कर सकते हो ना। अब मैंने क्या बोला, सबसे बड़ा और सबसे छोटा, ये दोनों आप पहले देखो। तो सबसे बड़ा कौन है भैया आप ही बताओ, उन्नीस सौ बहत्तर सबसे छोटा है कि नहीं इसमें? देखो उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, सबसे छोटा है ना उन्नीस सौ बहत्तर। तो पहले तो इसको यहाँ पर गोला पाड़ लो। अब पेपर में, पेपर में कॉपी में मत पारना, पेपर में ही पारना, ठीक है, जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा। अब सबसे बड़ा इसमें कौन है भैया, तो देखो उन्नीस सौ चौहत्तर है, उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर से बड़ा उन्नीस सौ छिहत्तर है, तो ये बड़ा हुआ सबसे। अब इनको इनको काट दो क्योंकि ये नहीं हो सकेंगे। अगर आंसर होगा तो यही होगा या ये होगा। अब इन दोनों में से आपको किसी भी पर टिक लगाना है, मैं खुल के बोल रहा हूं, ठीक है। अब आप कंफ्यूज कि सर आप दो में से हम किसको हम टिक लगाएं, ये बताइए मुझे। तो भैया अब आपको ये चार नंबर trick को इस्तेमाल करना है, ठीक है। अब चार नंबर trick क्या है, ए या सी ही सही हो सकता है। अब देखो भैया ए और सी, मतलब ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, तो ए या सी यानी कि ए और ये, ए या सी ही दोनों में से एक सही होगा। तो भैया ये तो होगा नहीं क्योंकि हमने पहले ये वाला तीन नंबर वाला trick से इसको काट दिया है, बचे दो, यानी कि ए वाला हमें दिख रहा है तो ये वाला सही हो जाएगा। समझ गए मेरी बात? इस तरह आपको पेपर में करके आनी है। मैं देखिए मैं गारंटी नहीं ले सकता हूं कि आपका सारा का सारा दसों एमसीक्यू सही होगा, लेकिन मैं इतना गारंटी लेता हूं कि सबका सब गलत भी नहीं होगा। समझ गए मेरी बात? चलिए अब हम बात करेंगे सब्जेक्टिव क्वेश्चन की, सब्जेक्टिव प्रश्न की, क्योंकि यहां से हमें नब्बे, नब्बे नंबर मिलने वाला है। तो भैया नब्बे नंबर तो हम छोड़ेंगे नहीं, मैं जानता हूं कि हम कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो नब्बे नंबर तो हमें मिलेगा नहीं, लेकिन इसमें कुछ तो नंबर मिलेगा। मान जाओ हमसे दस एमसीक्यू में से दो तीन नंबर ही मिला, मान जाओ तीन नंबर मिल गया, हमें तीस नंबर, नब्बे में से तीस नंबर मिल जाए ना तो तैंतीस नंबर का काम हो जाएगा और हमारा जो बेरा है वो पार हो जाएगा। समझ गए? यानी कि हमारा जो मूल इकाई है, जो हमारा मतलब लक्ष्य है, वो नब्बे में से तीस अंक प्राप्त करना है। तो मैं उतना ही बताऊंगा जिससे आपको तीस नंबर मिल सके।
चलिए, आपके पेपर में साहित्यिक परिचय लिखने के लिए आता है, सबको मालूम है। अब अगर मान लीजिए आपने कुछ पढ़ा नहीं है तो आपको तो साहित्यिक परिचय याद भी नहीं होगा, तो आप लिख भी नहीं पाओगे। लेकिन मैं जो trick बताने वाला हूं ना भैया, इस trick से तुम किसी भी लेखक का, किसी भी कवि का, यार कोई भी दुनिया का कवि या लेखक दे दे, आप उसका साहित्यिक परिचय एकदम बिल्कुल आसानी से आसानी से लिख सकते हो। समझ गए? चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए आपको कैसे करना है। आप इसी trick से लेखक का भी लिख सकते हैं और कवि का भी लिख सकते हैं, ठीक है। समझिए आप कैसे। आपके पेपर का प्रश्नोत्तर संख्या पांचवा ही साहित्यिक परिचय होगा, ठीक है। तो आप तो बस यही हेडिंग डाल देंगे, प्रश्नोत्तर संख्या पांचवा का क। अब आपके पास तीन ऑप्शन रहेगा, लेखक में भी और कवि में भी। अब तीन में से आपको जिसको लिखना है, जो भी आपका पसंद नाम लग रहा है, आपको तो भैया याद है नहीं कि तुम लिखोगे, जो तुमको अच्छा नाम लग रहा है ना वो यहाँ पर हेडिंग डाल दो बस। जैसे वासुदेव शरण अग्रवाल आ गया तो आपने वासुदेव शरण अग्रवाल को हेडिंग में डाल दिया। अब यहाँ पर आप साहित्यिक परिचय डाल दोगे, वहीं से देख के क्वेश्चन में ही लिखा रहेगा कि निम्न में से किसी एक का साहित्यिक परिचय लिखिए, तो आप यहाँ पर साहित्यिक परिचय लिख के ब्लैक पेन से दाग दोगे। अब इसके अंदर जो लिखना है ये भैया तुम किसी भी लेखक के लिए लिख सकते हो, ठीक है। किसी भी लेखक, यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी भी यहाँ पर डाल दोगे ना तो ये ठीक है। यहाँ पर तुम कवि में आ जाओ, मैथिली शरण गुप्त भी डाल दो, रामधारी सिंह दिनकर भी डाल दो, कोई बात नहीं, सब में यही काम करेगा भैया, देख लो, बस इतना सा है, सब में यही। अब देखो मैंने लिखा क्या है, ठीक है, टीचर काट भी नहीं सकता है मेरे भाई, इस तरह मैंने इसको पॉइंट बना के लिखा है। और यहां से आपको मैं मानता हूं पांच नंबर का एक आता है तो आपको पांच में पांच नंबर तो नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? टीचर देखेगा भैया इसने तो जन्म लिखा ही नहीं, जन्म तिथि, इसने तो मरण तिथि लिखा ही नहीं, मतलब मृत्यु लिखा ही नहीं, ठीक है, इसके तो पता माता पिता का नाम लिखा ही नहीं, तो भैया इसको नंबर हम पांच कैसे दें, चलो इसको हम तीन ही नंबर दे देते हैं। इस तरह आपको नंबर मिलेगा। और ऐसे ही कर करके बोलते हैं ना, थोड़ा थोड़ा से ही पूरा होता है, उसी प्रकार आपको थोड़ा थोड़ा अंक लेकर अपने पासिंग मार्क्स को जुटाना है। समझ गई मेरी बात? चलिए अब देखिए मैंने लिखा क्या है। आप किसी भी देखो, अगर आप हजारी प्रसाद द्विवेदी का लिख रहे हो तो आपको याद नहीं है हजारी प्रसाद द्विवेदी का, तो आप यहां पर बस हजारी प्रसाद द्विवेदी डाल दो और बस यही छाप दो। मान लो तुम महादेवी वर्मा का लिख रहे हो, महादेवी वर्मा का तो तुमको याद नहीं है, बस यहाँ पर महादेवी वर्मा डालो और बस यही छाप दो। समझ गई मेरी बात? चलिए अगर तुम कवि का लिखने जाओगे तो यहां पर लेखक के जगह पर कवि लिखना, एक बात ये याद रखना, ठीक है। जैसे पांचवा का क लेखक का है तो मैंने लेखक लिख दिया, अगर तुम पांचवा का ख में जाओगे तो कवि का आएगा तो तुम यहां पर कवि का लिख देना। समझ गई मेरी बात? चलिए अब देखिए मैंने लिखा ये हिंदी का सबसे प्रसिद्ध लेखक है, ठीक है भैया, वासुदेव शरण अग्रवाल प्रसिद्ध लेखक है तभी ना हम पढ़ रहे हैं इनको। और अगर मान जाओ हजारी प्रसाद द्विवेदी का रहता तो भाई वही पॉइंट बनता कि ये हिंदी के सबसे प्रसिद्ध लेखक है, मतलब हजारी प्रसाद भी हैं तो बात तो सही है। अगर मान जाओ कवि में आते तो महादेवी वर्मा आता तो आप लिखते ये हिंदी के सबसे प्रसिद्ध कवि हैं, तो भैया सबसे प्रसिद्ध कवि है तभी ना इनको पढ़ रहा हूँ, तो मतलब बात समझ रहे हो ना मेरी बात, इतना दिमाग से मैंने लिखा है, ऐसा trick आपको कहीं नहीं मिलेगा।
इन्होंने हिंदी साहित्य में जो योगदान दिया है उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। इनका जन्म एक बहुत ही गरीब तथा संस्कारिक परिवार में हुआ था। जितने भी लेखक और कवि होते हैं उनका जन्म बहुत गरीबी परिवार में होता है, क्योंकि गरीबी लड़का कुछ करता है, ठीक है। और इनका जो जन्म होता है वो हमेशा सांस्कारिक परिवार में ही होता है। लोग बोलते हैं ना, जैसे तुम्हारे पूर्वज का रहन होगा ना वैसे ही तुम्हारा सहन होगा, समझ रहे हो ना मेरी बात। तो मतलब इनके पूर्वज भी शुरू से ही संस्कारिक थे, इसलिए ये संस्कार, संस्कार, संस्कारवान बन गए, ठीक है, समझ गए बात। चलिए, इनके पिता एक, एक साहित्य प्रेमी थे, जिसके कारण इनको बचपन से ही हिंदी में काफ़ी ज़्यादा रुचि थी। इनकी प्राथमिक शिक्षा अपने घर पर ही माता पिता के देख रेख में हुई। सबकी प्राथमिक शिक्षा जो आपकी 1 से 8वीं तक होती है वो आपके माता पिता के देख रेख में ही होती है। वो भाई कोई भी लेखक, कोई भी, कोई भी कवि हो, ठीक है, समझ गए रहे हो। इतने पॉइंट्स लिखा हूँ, मजा आ रहा है कि नहीं बताना। इनके पिता इनकी शिक्षा उचित व्यवस्था की थी भाई। किसी के भी पिता अपने अपने बच्चों के लिए व्यवस्था बढ़िया ही करता है शिक्षा की, ठीक है। ये बचपन से ही एक तेज तथा मेधावी छात्र थे। अब भैया ये तेज छात्र थे, मेधावी छात्र थे, तभी नहीं यहाँ तक आए, ठीक है। कोई भी तो यहाँ तक आने का मतलब नहीं आ सकता है ना, तो मेन बात वही है। ये अपना कोई कार्य बड़े मेहनत तथा लगन से करते थे। इनका बहुत ही जीवन सरल था। इन्होंने अनेक मुसीबत का सामना स्वयं किया है। इन्हें हिंदी एवं संस्कृत में काफ़ी ज़्यादा रुचि था। अंत में, अंत में काल ने इन्हें हमसे छीन लिया। बस आप बताओ, इस तरह लिखोगे भैया 3 नंबर ऐसे टीचर आएगा, ले भाई 3 नंबर, अरे यार इसने तो सभी कुछ बना के लिखा है, चलो इसको पास कर देते हैं। ऐसा होता है भैया, समझ गए। तो हमने देख लिए जीवन परिचय लिखने का ट्रिक। अब हम देखेंगे गद्यांश हल करने का ट्रिक। अब आपके पेपर में गद्यांश भी आता है, अब आपके पेपर में गद्यांश भी आता है। अब गद्यांश सॉल्व करने का हम ट्रिक देखते हैं। अब देखिए, आप तो पढ़े लिख के गए नहीं हो, आपको मालूम ही नहीं चलेगा कि किस गद्यांश, मतलब छोड़ो वो सब बात दूर की है, जो पढ़े लिखे वही जान पाएंगे। ये आप बुरा मत मानना, मैं आपको गलत कुछ नहीं कह रहा हूँ, सही बात कर रहा हूँ। यदि आप नहीं पढ़े हो तभी मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप नहीं पढ़े हो, ठीक है, बुरा नहीं मानने वाली बात है। अब यहाँ पर आप प्रश्नोत्तर संख्या 3 डाल दोगे, क्योंकि गद्यांश प्रश्नोत्तर संख्या 3 ही होगा, समझ गए आप। अब चलिए यहाँ पर आप संकेत ऐसे डाल दोगे और जो भी आपका गद्यांश है उसका 2 शब्द उठा के यहाँ पर डाल दोगे और यहाँ पर डॉट डॉट कर दोगे, समझ गए। चलिए अब आपको पहला कोई भी गद्यांश हो उसका पहला आपको संदर्भ लिखना होता है, कोई भी गद्यांश, तो आप ऐसे संदर्भ लिख दोगे ब्लैक पेन से। अब यहाँ पर मैंने जो ब्लू पेन से लिख रखा है, ये ब्लैक पेन वाले हटाओ, ठीक है, जो मैंने यहाँ पर ब्लू पेन से लिख रखा है इसको तुम बस एक दो बार अभी पढ़ लो, याद कर दो इसे अभी, और पेपर में बस जाके ही लिख देना। मानता हूं ये 2 नंबर का है ना, तो तुम्हें 1 नंबर जरूर मिल जाएगा, ठीक है। तो बस ये ब्लू वाला तुम एक बार याद कर लो, कोई भी गद्यांश हो, सोचना ही नहीं है, बस ऐसे लिखो, संदर्भ लिखो, ये वाला सर नहीं याद करा था बस लिख दो, समझ गए मेरी बात। चलिए रेखा चित्रांश की व्याख्या, भाई तुम तो पढ़ के गए नहीं हो तो तुमको कहां से रेखा चित्रांश की व्याख्या आएगी। अब रेखा चित्रांश की व्याख्या क्या होती है, गद्यांश में आप देखना अंडरलाइन किया होता है, ठीक है, लाइन के नीचे अंडरलाइन किया होता है, वही उसी को पढ़ के आपको उसका व्याख्या करना होता है। तो आप कुछ मत करना, यहाँ पर दूसरा नंबर डालना, रेखा चित्रांश की व्याख्या ऐसे डालना और जिसके नीचे अंडरलाइन किया है ना उसको यहाँ पर लिख देना, बस। ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, ये सब पढ़ाकू लड़के लिखेंगे। अब ये मत सोचना कि सर हमें अनपढ़ बोल रहे हैं, नहीं भाई हम आपको अनपढ़ नहीं बोल रहे हैं। आपकी स्थिति खराब होगी तभी ना आप नहीं पढ़े हो, शौक से तो ऐसा है नहीं भैया कि नहीं भैया हम गुंडागर्दी हैं, हम गुंडा हैं, हम नहीं पढ़ेंगे, ऐसा तो नहीं है ना। आप शौक से कोई भी कार्य कर, करोगे तो जरूर पूरा होता है, लेकिन आप शौक से पढ़ाई नहीं करोगे ये नहीं हो सकता है। मतलब आपका कोई कुछ निजी कारण होगा, कुछ आ, आपके साथ गलत हुआ होगा जिसके कारण आप पढ़ाई से दूर हो गए, तो इसीलिए मैं ये वीडियो बनाना पड़ रहा है, ठीक है। चलिए, ऐसे मैं तीन तीन बार हिंदी की तैयारी करा दिया हूं। अब बताओ, जो टीचर जिस चैनल पर तीन तीन बार हिंदी की तैयारी हो जाए वो क्या trick वाली वीडियो लेके आएगा? नहीं ना। लेकिन मैं लेके आ रहा हूं जिससे आपको मतलब यहां से लाभ उठा सकें। मैं हर साल trick वाली वीडियो लेके आता हूं, ठीक है। अब गद्यांश के नीचे जो और सब क्वेश्चन होते हैं उनको ऐसे उतार के और गद्यांश का कोई भी दो तीन लाइन उठा उठा के यहां पर डाल देना, बस। समझ गई मेरी बात? यहां से कुछ नंबर नहीं मिलेगा भैया, दस नंबर का है तो मैं इतना मानता हूं कि दस नंबर में तुमको पांच या छह नंबर भी तो मिलेगा ना। समझ गए बात? इस तरह करके तुम घाड़ा भर सकते हो अपनी। अब हम बात करते हैं आवेदन पत्र लिखने की। आवेदन पत्र आपके पेपर में आता है और यह प्रश्नोत्तर संख्या तेरह होता है, प्रश्न नंबर तेरह रहता है, तो आप यहाँ पर प्रश्नोत्तर संख्या तेरह डाल देंगे ब्लैक पेन से। अब आपको आवेदन पत्र कैसे लिखना वो ध्यान दीजिए, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, ये सबसे आसान है। आपको जो क्वेश्चन दिया है आवेदन पत्र पर लिखने के लिए, जैसे मान जाओ आ गया बैंक से ऋण प्राप्त करने के लिए आवेदन पत्र लिखिए, तो आप उसी को ब्लैक पेन से यहाँ पर लिख देना ऊपर, ठीक है। अब देखो ये तो पूरा याद कर लो कि शुरू में आपको सेवा में जरूर लिखना है, कोई भी कोई भी आवेदन पत्र आ जाए, एक यहां पर डॉट, यहां पर एक कॉमा डाल के एक लाइन छोड़ के ऐसे ही आपको फॉर्मेट में लिखना है। ये सब याद कर लो, शाखा प्रबंधक, भारतीय स्टेट बैंक, कोई भी आ जाए आपको बस ये लिख देना है। विषय देख लो, यहाँ पर बस आपको यही डालना है। सब महोदय देख लो, सविनय निवेदन है कि यहां तक, यहां से लेके यहां तक बस अभी रट्टा मार लो, कोई भी आ जाए आवेदन पत्र जिसमें ऋण प्राप्ति के लिए हो, बस यहां तक लिखना। आपके पेपर में ऋण प्राप्ति के लिए हंड्रेड परसेंट आएगा, इसलिए मैं ये करा रहा हूं। तो यहां से आप यहां तक याद कर लो। अब यहां से लेके, मैं से लेके, मैं से लेके आप यहां तक बीच में आप कुछ भी लिख सकते हो। एक बार ये पढ़ लो और अगर यही पढ़ लो, कुछ दिमाग में हिंट मिल जाएगा और इसी में से कुछ रिलेटेड तुम लिख लेना, कुछ भी लिख सकते हो। और कुछ भी दिमाग में ना जूझे तो गद्यांश उठाना, उसी का पांच छह लाइन यहां पर भर देना। समझ गई मेरी बात? चलिए अब लास्ट में यहां से लेके यहां तक ये वाला यहां से लेके यहां से अंत से मैं आपसे निवेदन करता हूं, ये वाला यहां से लेके यहां तक, ये लाइन याद कर लो, ठीक है। ये लाइन हर में देना है और ऐसा ही देना है। उसके बाद यहां से लेके यहां तक अपने से आप कुछ भी लिख देना, ठीक है, समझ गए। ये नहीं कि भैया गाना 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 लिख दिए, गाली लिख दी, ये सब नहीं लिखना है, आपको अपना से बढ़िया से लिखना है। दिनांक ये याद कर लो, किसी भी में लिखना है, ये पूरा याद कर लो, पर्यार्थी क ख ग प्रयागराज, बस इतना करोगे मैं मानता हूं छह नंबर का है, तीन नंबर या चार नंबर यहां तक मिलेगा, चार नंबर भी यहां पर देगा ये, ठीक है, क्योंकि भैया इसमें कुछ है ही नहीं, समझ गए मेरी बात। चलिए, तो हमने यहां पर बहुत कुछ देख लिया। अब हम बात करेंगे हिंदी व्याकरण की, ठीक है। अब हिंदी व्याकरण की हम बात करेंगे और निबंध की बात करेंगे। हिंदी व्याकरण में देखिए आपके क्या क्या पढ़ने हैं, मुहावरे पढ़ने हैं, शब्द युग्म पढ़ने हैं, अनेकार्थी शब्द पढ़ने हैं, अनेक शब्द के लिए एक शब्द पढ़ने हैं, शुद्ध वाक्य पढ़ने हैं। अब भैया मैं मानता हूं कि आप पढ़े नहीं हो तो इनका आंसर तो आप दे नहीं पाओगे, तो ये, ये भी एमसीक्यू के फॉर्मेट में आते हैं। आपको जो मैंने पहले शुरुआती में trick बताया था उसी को यहाँ पर अप्लाई करना है। अब भैया मुहावरा किसको नहीं समझ में आएगा, आ गया दाल में काला होना, तुम्हें नहीं समझ में आएगा क्या कि दाल में काला होना क्या होता है, ठीक है, संदेह होना भैया। अगर आ जाए आंखों के तारा होना, अब तुम्हें नहीं समझ में आएगा क्या आंखों के तारा क्या होता है, इसका अर्थ क्या होगा, तो भैया प्यारे होना, बहुत प्यार, बहुत प्रिय होना, समझ गए मेरी बात। ऐसे तो आता है। नौ दो ग्यारह हो जाना, नहीं मालूम है क्या तुम्हें नौ दो ग्यारह मतलब क्या होता है, मतलब भाग जाना। ऐसे अपने से तो लिख लोगे, इसमें तो कुछ है नहीं व्याकरण में, ठीक है। और शब्द युग्म तो भैया ऑप्शनल वाला आता है, वही आपको trick लगा देना है। अनेकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द क्या होता है, देखो जैसे समझो मेरे बात, ठीक है, जिसे आता है क्या, ये भी आता है एमसीक्यू के फॉर्मेट में, तो आप पहले वाला trick आजमा सकते हो, लेकिन मैं आपको बता देता हूं ए या सी नंबर आप ऑप्शन मार सकते हो, लेकिन मैं एक बार समझा देता हूं जिससे आपको अच्छा लगेगा। जैसे कि आ गया, आ, जैसे मान लो जो भगवान पे विश्वास करता है, जो ईश्वर पे विश्वास करता है, तो भैया उसको आस्तिक बोलते हैं। ऑप्शन में रहेगा नास्तिक, आस्तिक, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो भैया तुम मान लोगे कि नहीं, तो वही तो है मेरे भाई, कुछ नहीं है। शुद्ध वाक्य ये सबसे आसान है, यहां से तुम दो नंबर आराम से ले सकते हो। आता है जैसे मान लो, जानते हो क्या आता है, मैं जैसे मैं बोल देता हूं मुंह से, लिखने में टाइम लगेगा, ठीक है। मैं जैसे इसमें गलत करके आता है, ठीक है, वाक्य गलत करके आता है, उसको आपको सही करना है, तो भैया तुम्हें नहीं भी आता है ना शुद्ध सही करने, कुछ भी अलग बलग अलट पलट कर देना, बस मिल जाएगा तुम्हें, टेंशन नहीं है। निबंध की बात कर ले, यहां से आपको नौ नंबर की निबंध आती है आपके पेपर में। आप तो पढ़े नहीं हो तो नौ नंबर तो नहीं मिलेगा, लेकिन आप नौ नंबर पा सकते हो, अभी भी टाइम है। ये वीडियो को खत्म होते ही आप अपना क्वेश्चन बैंक उठाओ, क्वेश्चन बैंक का नहीं है तो यूट्यूब पर ये चारों टॉपिक को सर्च करके एक एक बार निबंध बस देख लो, पढ़ लो, बस याद नहीं करने के लिए कह रहा हूं, बस पढ़ लो। और जब आप पेपर देने बैठोगे ना, इस चारों में से कोई एक भी टॉपिक आपके सामने दिखाई देगा तो आप अपने से भी लिख लोगे, ये मेरी गारंटी है। बस इन चारों को एक एक बार पढ़ लो, तुम ध्यान से पढ़ना, एक एक बार पढ़ लो, अभी टाइम है, अभी जस्ट पढ़ लो, ये वीडियो खत्म होते ही इनको पढ़ लो, ठीक है। पढ़ने के बाद पेपर देने जाना, अच्छा नंबर जरूर आएगा, ये मेरी गारंटी है।
तो बस इतना आपको करके जाना है हिंदी के पेपर में, इतना सही आप पास हो जाओगे, 33 नंबर आपको आराम से मिल जाएगा। थोड़ी सी राइटिंग बढ़िया रखना आपने, ठीक है, वहां पर काट पीट ज़्यादा नहीं करना है आपको। पहला दूसरा तीसरा पेज में तो एकदम बढ़िया से लिखना है जिससे आपके टीचर आपसे खुश हो जाए, ठीक है, समझ रहे हो ना। आपको किसी तरह अपने टीचर पर विश्वास दिला देना है कि सर मुझे किसी तरह पास करा दीजिए। पैसा नहीं रखना है, गाली गलौज नहीं करना है, नारा नारी नहीं लिखना है, गाना वाना कुछ नहीं लिखना है, समझ रहे हैं मेरी बात। जो मैंने बताया है बस उसे जाकर आपको लिख के आना है। आज का वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके बताइएगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा बना है मैं समझ सकता हूं, लेकिन भैया पास होने का ट्रिक है और हिंदी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट विषय है आपका, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, पेपर देख के आइए, बेस्ट ऑफ लक। और हम शाम को मिलेंगे लाइव क्लास में एक बढ़िया। आप अपना क्या कीजिएगा कि जो आपका पेपर मिलेगा क्वेश्चन पेपर, उसका पीडीएफ बना के मेरे टेलीग्राम पर जरूर भेजिएगा, मैं उसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तब तक मिलते हैं, जय हिंद जय भारत।